Hello Guys, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं यदि आपका Minecraft pocket edition बहुत ही ज़्यादा लैग हो रहा है तो इसे आप कैसे फिक्स कर सकते हो, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो गाइस, Minecraft के fps को इंक्रीज करने के लिए आपको कुछ सेटिंग्स करनी होंगी जो कि आगे मैं आपको वीडियो में बताने वाला हूं। लेकिन उससे पहले गाइस, आप लाइक बहुत ही कम करते हो तो भाई आप लाइक कर दो, ठीक है। मैं इस वीडियो पर 200 लाइक का टारगेट रखता हूँ, तो भाई फटाफट 200 लाइक करवा दो जल्दी से।
कोई तरीका है भीख मांगने का?
और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लो, ठीक है। तो चलो गाइस, वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो गाइस, यहाँ पर आपको Minecraft को पॉज करके सेटिंग्स पर चले जाना है। इसके बाद ऊपर की साइड स्क्रॉल करना है, यहाँ पर आपको वीडियो दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पर क्लिक करना है। इसके बाद इसके राइट साइड आपको यहाँ पर ऊपर की साइड स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको स्क्रीन एनिमेशन दिखाई दे रहा होगा। तो यहाँ पर ये इनेबल है तो आपको इसे डिसेबल कर देना है। इससे ज़्यादा कुछ फ़र्क तो नहीं पड़ने वाला है गेम पर, लेकिन फिर भी आपका जो गेम है थोड़ा तो लैग कम ही हो ही जाएगा इससे। लेकिन आप चाहो तो इसे कर भी सकते हो, नहीं करना है तो मत करना, ठीक है। बाकी यहाँ पर ऊपर की साइड आना है और यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा व्यू बॉबिंग, ठीक है। तो इसे आपको ज़रूर से डिसेबल कर देना है, इसे डिसेबल करना है। इसके बाद आपको फिर ऊपर की साइड स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा रेंडर क्लाउड्स, तो ये रेंडर क्लाउड्स को आपको डिसेबल कर देना है। इससे हुआ क्या कि मतलब जो क्लाउड्स हैं, जो बादल हैं, वो यहाँ पर हाइड हो जाएंगे। इसके बाद यहाँ पर आएगा स्मूथ लाइटिंग, तो स्मूथ लाइटिंग को भी आपको इसे डिसेबल करके रखना है। स्मूथ लाइटिंग से जो स्मूथिंग है गेम की वो मतलब चली जाएगी, ठीक है, जो कि अभी मैं आपको गेम में दिखाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पर गाइस अब आता है इसमें फैंसी ग्राफिक्स, ये सबसे ज़्यादा मेन है, ये और जो स्मूथ लाइटिंग, ये दोनों मेन है। तो आपको इन दोनों को डिसेबल करके रखना है। फैंसी ग्राफिक्स है, इसे भी आपको डिसेबल कर देना है। और इसके बाद गाइस आपको थोड़ा और ऊपर की साइड स्क्रॉल करना है और यहाँ पर जो रेंडर डिस्टेंस है इसे आपको सिक्स पर रख लेना है। तो यहाँ पर मैं सिक्स पर कर देता हूँ इसे, और आपको इतना ही रखना है, फाइव या सिक्स, ठीक है, इतना ही रखना है, इससे ज़्यादा मत रखना। तो अब आपको Minecraft की सेटिंग से बैक आ जाना है और अब मैं आपको बता देता हूँ कि जो हमने स्मूथ लाइटिंग डिसेबल करके रखी हुई थी तो उससे होगा क्या। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर जो देख पा रहे होंगे नीचे की साइड यहाँ पर जो स्मूथिंग थी यहाँ पर ये हट चुकी है और नीचे जो ब्लॉक आप देख पा रहे होंगे इसमें से स्मूथनेस हट चुकी है, इसी कारण कुछ इस तरह से ये ब्लॉक दिखाई दे रहे हैं। और यहाँ पर जो हमने रेंडर क्लाउड्स को हमने डिसेबल किया था तो यहाँ पर जो ऊपर की क्लाउड्स हैं ये हट चुके हैं। तो गाइस इन्हीं सेटिंग्स को करने के बाद आपका गेम lag fix हो जाएगा और आपका गेम लैग बिल्कुल भी नहीं होगा, ठीक है। तो गाइस आप मुझे कमेंट्स में बताना कि आपका गेम lag fix हुआ है या नहीं। तो गाइस इस वाली वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वाली वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलो गाइस मिलते हैं किसी और एक नई वीडियो में।